तो जैसे कि थमनिल आपने देखा कि क्यार आप भी क्या ये 200 से 500 के लाइन में हो गया देखो ये बहुत बड़ा लाइन होता है ये 200 से 500 का स्कोर का किसकी बात कर रहा हूं जो नीट के जिली है जो आप लोग टैसीरी जेरे हो वह अली बात कर रहा हूं 720 में अगर कोई बच्चा 200 से 500 के रेंज में है मैं इसमें बड़ा रेंज कवर किया हूं और सब की लिए मैं अलग-अलग किया हूं कि लाइक अगर कोई स्कोर कर रहा है 300 से कम इस से कम सब में मैं डिसकस करूँगा तो चलो यार वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला सवाल आता है, इंप्रूफ कैसे करें? आपके मन में सवाल आएगा, यार, 200 से 500 सब लेके आ रहे हैं, ये बहुत लोग लेके आ रहे हैं, क्योंकि मैं जो बच्चे 500 से उपर ला रहे हैं, या 600 से उपर ला रहे हैं, they are fine at their place, बट, fight होगी आप लोगों में, ये जो 200 से 500 वाला गेम है न, इसमें होने वाली है fight, तो improve कैसे किया जाए कि यार, बुलते हैं न, कि fight करके मेरे को आगे बढ़ना है, वो कैसे किया जाए, वो सीखेंगे हम लोग इस वीडियो में, और भाई improve हो सकता है, क्या ये बताते हैं पहले, हाँ भाई हो सकता है improve, एक बढ़ try करके देखते हैं न, try करके देखते हैं, अरे भाई अभी अगर 200 से 500 वार, अगर try नहीं करोगे, तो क्या फाइदा वहीं उस situation में रह जाओगे, सो उसके लिए चलिए हम लोग analyze करते हैं, let's analyze, score अगर आपका है 300 से कम, less than 300, मतलब क्या है भाई, कि आपके पस concept की बहुत कमी है, भाई आपको अपना coaching material, या फिर उसको देखना पड़ेगा, कि आप कहां पे lack हो रहे हो, क्योंकि आपका syllabus complete नहीं हो रहा है, syllabus तो दूर की बात भाई आपके पास concept नहीं है, मतलब जो पढ़ रहे हैं उसको भी समझ के नहीं, last time में hurry कर रहे हो, नहीं होगा, score 300 से come है, भाई, very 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 less chances of selection, अगर अभी नहीं सुझ रहे हैं तो देर हो जाएगी, अभी नहीं सुझ रहे हैं तो देर हो जाएगी, ओके, अब मैं बात करता हूँ, 300 से 400 वाले, आपकी problem क्या हो रही है, 300 से 400 वाले, आपका syllabus incomplete रहा जा रहा है, लाइक बोलते हैं ना, कि 60% किया, 40% रहा गया, अब उस 60% कोई बढ़िया से तो नहीं हो पाता है, कुछ कम ही रहा जाती है, तो score आता है आपका around 300 से 400, समझ आ रहा है, अब मैं बात करता हूँ, अगर आपका score है, 400 से 500 के बीच में, मतलब कहीं ना कि minor error रह जा रहा है है, नहीं, तो आप आराम से 560, 580 पहुंच सकते थे, वो minor error को दूर करेंगे हम लोग, देखते हैं, चलिए, अब हम करते हैं, बात एकदम जटटट से, अगर आपका score है, उसके साब से वीडियो को आप आगे पीछे कर लीजेगा, मैं बात करने मालों, अगर आपका score है, 300 से कम, तो आप क्या कर सकते हो, आपका 400 से कम है, तो क्या कर सकते हो, 500 से कम है, तो क्या कर सकते हो, चलिए, पहले स्टार्ट करते हैं, below 300, तो आपकी कमी क्या होती है भाई, कि आपका तो concept को ठीक करना पढ़ेगा, concept अब आप बोलोगे भईया एक हफ़ते बाद exam है मैं पूरा नहीं कर पाऊंगा syllabus आप ये बोल सकते हो आप एक काम करो ना at least 70% करके जाओ syllabus 70% ने तो 60% करके जाओ आप try करो इसको 75 बनाने की कितनी 75 नहीं हो सके तो at least 70% पर stick कर रहो आपका target क्या होना चाहिए next target होना चाहिए भईया 4500 तक पहुँचना है अभी मत सोचो की भईया मेरे को top ranker पे आना institute का नहीं पहले आप सोचो की 4500 कैसे पहुँचोगे एक ही करके step चलोगे ना तब होगा जैसे coagulation pathway भी cascade में होता है एक बार में थोड़ी होता है तो same कहानी आपके लिए भी cascade में चलो ना पहले 4500 आने दो फिर 4500 को पकड़ो उस 4500 के बाद फिर score को बढ़ाओ ऐसे करो ऐसे नहीं कि भईया एक बार में 600 पहुँचना है कोई जादू यह चड़ी नहीं है जो घुमाएंगे 4500 आजेगे नहीं ऐसे नहीं होने वाला है अब क्या होता है बिलो 400 मतलब जो बिट्विन जो है ना 300-400 आले वो क्या करिए भाई साब वो आप अपना syllabus को complete करिए देखिए आपका क्या हो जा रहा था 60-70% कर रहे थे और नहीं कर पा रहे थे syllabus complete करने का सोचो इस पर syllabus complete करो कोई भी chapter को मत छोड़ो जो जो chapter आपके test में आ रहे है test में बड़ी ऐसे prepare हो के जाओ at least syllabus complete कर जाओ पहले तो मैं बोलता हूँ syllabus तो उससे आपका score at least 400 प्लस आएगा क्योंकि अगर आपका syllabus complete है तो easy-easy question बनने वाले है मतलब है ना अब मैं बात करता हूँ ध्यान से सुनना 500 वाले मतलब 400 से 500 वाले ठीक है उनके लिए देखो यार बहुत इजी है देखो अगर आप 400 से 500 के भी जूल रहे हो ना बहुत easy आपके लिए बनाना मतलब कोई बड़ी गेम नहीं है आप आराम से समझ लो यार अगर आप थोड़ा मेहनत किए 600 प्लस तो चूने वाले हो आप 600 चूने वाले हो अब क्या करना है आपको आपको करना है बस कुछ नहीं एक revision plan बनाना है हर एक काम करना weekly revision मैं सिखाया हो मैरे बहुत सारी वीडियो में कि weekly revision कैसे होता है उसके बाद उसको monthly में convert कैसे करते है वो revision रहेगा ना एकदम बोल रहे है रपा रप एकदम must से आप score कर पाऊगे एकदम बढ़िया score कर पाऊगे लेकिन उसके लिए मेहनत लगेगी ऐसे नहीं होगा मेहनत करनी पड़ेगी तो मेहनत करने के लिए अगर आप तयार हो तो मैं आपकी help करने को तयार हो so guys अगर आपको कोई भी लगता है कि मेहनत वाली मैं क्या करता हूँ मैं academy पे classes देता हूँ biology मेरा core है biology का और मैं क्या करता हूँ मेरे पास जो notes हो गए physics या chemistry के आप देख पाते हो कि last year भी मैं किया था इस year भी मैं थोड़े दिनों बात physics chemistry के जो notes हो जाएंगे मेरे पास मैं उनको upload कर दूँगा हमारे youtube channel पे ठीक है और instagram पर कर follow नहीं किया है ठीक है free classes जो लेता हूँ free में तो सब या सकते हो यार एक घंटा free में आके कुछ सीखके ही जाओगे जो concept की कमी हो concept लेके जाओगे तो आशेकर तो आपको समझ आ रहो अब ultimate goal के है ultimate goal के है ultimate goal है भाईया हिम्मत नहीं हार नहीं है भाईय अगर हिम्मत आरके तो कावन ही वहीं खतम हो जाएगी कि पहली सोच लोगे भाईया I am mediocre मेरा कुछ नहीं होने वाला मैं क्या करूँगा मेरा तो कुछ नहीं हो रहा है छोड़ो यह सब नीट मेरा जोगा देखा जाएगा नीट नहीं तो जूल जाओगे बाई उससे बेटर क्या करें हम jsem उससे बेटर improve करतें ना एक बर try करते है ना try करके देखो यार बोलते हैना कि हिम्मत करो सब होगा तोड़ा सा होसला रखो हो जाएगा और अगर मेरे बाते कुछ समझ आए हैं 0.0001% इचले को एक like कर देना जिसे आपके दूसरे दोस्तों तक भी वीडियो पहुँचे और अपने जो close friends है उनको जरूर ये वीडियो शेर करना उनकी भी help हो जाएगी और आप लोग मिल के मैं एक बात बताऊँगा अगले वीडियो में कि ग्रुप स्टडी से कैसे marks increase होते हैं तिल दन गाईज अगर subscribe नहीं किया तो subscribe कर लेना help us grow thank you so much guys all the best